Good evening everybody, I am your host Vishal. चलिए देख लेते हैं मंडे को मार्केट किस तरफ मोमेंटम कर सकता है, उस दिन के लिए हम क्या price action एक्सपेक्ट कर सकते हैं और मंडे के दिन मार्केट में सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल्स क्या होंगे। टू बिगिन विथ फ्राइडे को हमने थोड़ा सा मार्केट में यहाँ पे uh, एक हल्का सा डाउनफॉल देखा है। Nifty में once again the trend line rocked. जब मार्केट में हमें ट्रेंड लाइन देखने मिलती है, वो भी अगर सपोर्ट ट्रेंड लाइन होती है तो it really works the best. इसीलिए usually I give trend lines on the down side instead of giving on the up side. मेरे एक्सपीरियंस से थोड़ा सा डाउनफॉल काफ़ी आसानी से आता है यहाँ पे और अच्छा खासा टारगेट भी अचीव होता है। Nifty uh, एक बार ये फॉल फर्स्ट सेशन में फॉल होने के बाद काफ़ी साइडवेज आ गया। Bank Nifty में भी एक फर्स्ट कैंडल कुछ 200-300 पॉइंट्स का बना और उसके बाद मार्केट कंटिन्यूसली साइडवेज ही रहा। Once again our every single level that we have given they were respected. कुछ आज क्योंकि वीकेंड uh, चल रहा है अभी, तो हम थोड़ा सा वीकली एनालिसिस भी करेंगे, डेली भी करेंगे and then will head on to 15 minute analysis. But before that एक बार हम ग्लोबल क्यूज देख लेते हैं। सो ग्लोबल क्यूज में Dow Jones was trading flat और थोड़ा सा बुलिश साइड पे था, 0.3% के आसपास का इसमें गेन रहा है। uh, वही उसी जगह पर Nasdaq was down by 0.6% while S&P 500 was down by 0.1% and European markets में भी थोड़ा सा डाउनफॉल देखने मिला, जैसे कि Euro Stoxx 50, that is the major index of Europe, जहां पर यूरोप की टॉप 50 कंपनीज का uh, एक इंडेक्स है, वहां पर 1.445% का यहाँ पर फॉल होता हुआ दिखा है। F T S E 100 that is Britain index में भी 1.24% का यहाँ पर फॉल होता हुआ दिखा। German index was down by a percent and French index was down by another 1.26%. Asian markets में भी कुछ यहाँ पर अगर हम जापानीज मार्केट छोड़ते तो वहाँ पर कुछ खास हमें भी गेन देखने नहीं मिला है। सो ओवरऑल फिलहाल तो ग्लोबल क्यूज नेगेटिव है। ओपन इंटरेस्ट भी फिलहाल हमें यही बता रहा है कि ओपन इंटरेस्ट में अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर कहीं ना कहीं मार्केट में कॉल राइटर्स काफ़ी ज़्यादा हद तक बढ़ चुके हैं, बट इसके अगेंस्ट में जो पुट राइटिंग है वो यहाँ पर कम है, which also shows, अगर इसे हम सिंपली यहाँ पर ऐसे देखें, which also shows कि मार्केट में कहीं ना कहीं आ, थोड़ा सा एक बेयरिश मोमेंटम अभी भी लॉन्ग टर्म के लिए, थोड़ा सा सॉरी शॉर्ट टर्म के लिए हम एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं, अनटिल एंड अनलेस यहाँ पे कुछ चेंज हमें देखता है Bank Nifty में, आ, तब तक हम जब तक पुट साइड में थोड़ा सा यहाँ पर ऑल राइटिंग नहीं बढ़ जाता है तब तक तो हम यहाँ पर अप साइड के लिए एक्सपेक्ट नहीं करेंगे। मार्केट में काफ़ी स्केरी पैटर्न्स यहाँ पर बन रहे, but good for traders again. Bank Nifty में according to O I forty four five hundred is the major resistance. यहाँ पर 44,500 के ऊपर अगर मार्केट चला जाता है, 44,600 तक मार्केट अगर सस्टेन कर लेता है तो हो सकता है कि हमें एक यहाँ पर एक अच्छा खासा पुट राइटिंग होता हुआ दिखे। Nifty में भी कुछ ऐसा ही हाल है। Nifty में काफ़ी शॉर्ट रेंज में यहाँ पर कॉल राइटर्स पुट राइटर्स बैठे हुए हैं। 19,500, 19,500 के लेवल पे यहाँ पर कॉल राइटर्स अच्छे खासे हैं, बट यहाँ पर क्यूमुलेटिव अगर देखा जाए तो Nifty में 19,500, 19,550 एंड 19,600 इनके क्यूमुलेटिव नंबर काफ़ी अच्छे हैं कॉल राइटर्स के compare to Nifty's 19,500, 450 and 400। Even अगर हम रिवर्स ऑर्डर में लेते हैं 400, 350 एंड 300, यहाँ पर पुट राइटर का जो यहाँ पर जो पगड़ा है वो थोड़ा सा यहाँ पर वीक है। यहाँ पर भी कॉल राइटर्स के कॉल राइटर्स का जो फिलहाल नंबर चल रहा है 5.78 करोड़ कॉन्ट्रैक्ट्स ओपन है अभी भी, बट उसके अगेंस्ट में Nifty में बस 4.5 करोड़ के ही कॉन्ट्रैक्ट्स ओपन रहे। तो यहाँ पे भी छोटा सा एक 19,500 पे रेजिस्टेंस है। मार्केट अगर 19,500 के नीचे जाता है तो यहाँ पर थोड़ा सा हमें वापस से डाउनफॉल देखने मिलेगा। इसमें 19,400 will act as a key support in case if it is also breached, तो मार्केट में थोड़ा सा वापस हमें फॉल आता हुआ दिख सकता है। लेट्स से कि ब्रॉडर मार्केट में हमें क्या ट्रेंड यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अगर यहाँ पर हम सिंपल सा देखते हैं तो यहाँ पे Nifty में, सॉरी Bank Nifty में कहीं ना कहीं एक बियरिश पैटर्न बनाया हुआ है जिसे हम हेड एंड शोल्डर कहते हैं। uh, यहाँ पर दो प्रोबेबिलिटीज है, या तो ये हेड एंड शोल्डर के हिसाब से ये मार्केट काफ़ी डाउन साइड पे आएगा। यहाँ का जो हमें डाउन साइड का टारगेट है वो डाउन साइड का टारगेट बहुत स्केरी है, विच इज़ समथिंग अराउंड, इसका जो डेप्थ होता है वो डेप्थ हम डाउन साइड पे अगर रिफ्लेक्ट करेंगे तो 1858 points, that is almost 2000 points के आसपास का यहाँ पर हम फॉल एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं। 42,700 will be the next target according to this pattern. But जो जो हेड एंड शोल्डर का पैटर्न होता है, हेड एंड शोल्डर का पैटर्न अगर यहाँ पर फेल होता है तो यहाँ से एक काफ़ी शार्प रैली हम एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं। उसके लिए जो अपसाइड रहेगा वो forty four thousand, sorry, forty five thousand one hundred का लेवल रहेगा। इन केस अगर मार्केट यहाँ पर थोड़ा सा यूटर्न ले लेता है और ऊपर की तरफ जाके 45,100 को ब्रीच करता है तो ये पैटर्न फेल हो जाएगा और यहाँ पर काफ़ी अच्छा खासा एक हम वापस से अपसाइड आता हुआ दिख सकता है। हेड एंड शोल्डर काफ़ी बियरिश सिग्नल होता है मार्केट में, एक रिवर्सल सिग्नल होता है, बट उसका फेल होना भी एक काफ़ी मेजर सिग्नल होता है मार्केट में कि यहाँ से बुल ट्रेंड अभी भी इंटैक्ट है और बुल्स के यहाँ पर थोड़ा सा इसमें अभी भी जान बाकी है, markets को ऊपर की तरफ पुश करते जाएंगे। इसको अगर हम थोड़ा सा वीकली इसमें देखते हैं तो वीकली में भी ये चार्ट कुछ अच्छा नहीं लग रहा है। वीकली में भी यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो ये हमारा मेजर सपोर्ट लेवल था। आ, इस सपोर्ट लेवल को लेके हम काफ़ी टाइम से वॉच आउट कर रहे हैं markets को। कुछ इस, इस तरीके का यहाँ पर एक सपोर्ट लेवल है। ये सपोर्ट लेवल के भी आसपास अभी मार्केट है। अगर मार्केट यहाँ से ऊपर की तरफ नहीं गया तो फिर हमें थोड़ा सा डाउनफॉल आता हुआ दिख सकता है, specially that is below 43,400 के नीचे मार्केट और ज़्यादा वीक हो जाएगा। 43,400 तक तभी भी यहाँ पर थोड़ा सा वोलेटिलिटी एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं, थोड़ा साइडवेजनेस एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं। बट अगर 43,300 ब्रीच हो जाता है, 400 नीचे की तरफ ब्रीच हो जाता है, तो यहाँ पर हमें एक डाउनफॉल आता हुआ दिखेगा। Nifty का फिलहाल अगर हमें सीन देखना होगा आ, तो Nifty में कहीं ना कहीं वापस से यहाँ पर ये जो वीक है रेड कैंडल में क्लोज हुआ है। सिंस यहाँ पर ये जो क्लोजिंग है, ये क्लोजिंग थोड़ी सी रेड है, but it's not scary. The reason is that कि Bank Nifty भले ही one point thirty five, one point fifty, sorry, one point five four percent के आसपास से गिरा होगा, यहाँ पर अच्छा खासा रैली एक IT sector में भी आता हुआ दिख रहा है, which is I think if I am not wrong one point one two percent या फिर 1.2% के आसपास का उसका रैली रहेगा। These are the major sectors जो कि Nifty में uh, इनका जो वेटेज है ऑलमोस्ट 38% के आसपास फिनांस का वेटेज है, that is banking stocks and some N B F Cs. But उसी साइड पे अगर हम थोड़ा सा नीचे की तरफ देखें 13% का सिंगल हैंडेड वेटेज फिलहाल Nifty में अभी भी Nifty IT के पास है, which has come down definitely from somewhere 20% का वेटेज हुआ करता था एक बार, बट जो लास्ट टू इयर्स में जो फॉल आया है Nifty में उसकी वजह से वेटेज कम हुआ है। यहाँ पे मार्केट में अभी भी स्केरी थोड़ा सा यहाँ पर एक पैटर्न जो है वो थोड़ा सा डाउन साइड का पैटर्न है, बट uh, हो सकता है कि मार्केट कहीं ना कहीं वापस से एक 19,300 के आसपास सपोर्ट लेने का कोशिश करे। बट अगर इसको हम डेली पैटर्न में देखते हैं तो थोड़ा और ज़्यादा स्केरी हो जाता है। बेसिकली Bank Nifty में ज़्यादा यहाँ पर डाउनफॉल हमें एक्सपेक्ट दिख रहा है। Bank Nifty काफ़ी शांत भी यहाँ पर ट्रेड हो रहा है। इसे थोड़ा सा अगर हमें देखना होगा तो यहाँ पर कुछ इस तरीके का एक कप एंड हैंडल पैटर्न यहाँ पे बना है। Definitely it's not it's not a kind of pattern. यहाँ पे अच्छा खासा एक राउंडिंग टॉप यहाँ पर बना हुआ है। हो सकता है कि यहाँ से मार्केट अगर डाउन साइड के लिए निकल जाए तो मार्केट में कहीं ना कहीं ये नेकलाइन रहेगा। 19,300 के नीचे अगर यहाँ पर क्लोजिंग देखने मिलता है मार्केट में तो यहाँ पर जो इसका डाउन साइड का टारगेट होगा वो कुछ इस तरीके का दिखाई देगा। सो, इसका जो डेप्थ रहता है that is six hundred and seventy point, six hundred and seventy points on the down side are something at बेसिकली ना 18,638 जो जहाँ से मार्केट ये पूरे रैली करके यहाँ पर ऊपर की तरफ गया है, वही सारी रैली यहाँ पर हो सकता है कि पूरी एब्जॉर्ब हो जाए और नीचे की तरफ मार्केट चलता हुआ आए। अनदर वन स्केरी थिंग यहाँ पर है कि हर दिन मार्केट गैप अप ओपन हो हो के यहाँ पर ऑल टाइम हाई के पास गया था, which is again not good for the Nifty. तो यहाँ पे वापस से जो गैप अप ओपनिंग है, सॉरी गैप अप ओपनिंग जो यहाँ पर है, वो गैप अप ओपनिंग यहाँ पर सपोर्ट की तरह काम तो करेगा, बट क्योंकि ये गैप अप ओपनिंग है तो मार्केट इस तरफ एक मैग्नेट की तरह अट्रैक्ट भी होता है। This is also a theory again. So यहाँ पे कहीं ना कहीं मार्केट में Nifty 50 के लिए 19,300 का जो लेवल है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा वॉच आउट करने के लिए। बेसिकली इसको हम मार्क करके रखेंगे and will see in the next week कि ये मार्केट में कैसे परफॉर्म हुआ है। So now this is the neck line. In case अगर ये नेक लाइन ब्रीच होता हुआ दिखता है तो यहाँ पर हमें एक फॉल आता हुआ दिख सकता है। Bank Nifty में कुछ इस तरीके का है कि यहाँ पे हो सकता है कि एक कुछ ट्रेंड लाइन भी देखने के लिए मिले। सो अगर ट्रेंड लाइन का यहाँ पर ब्रेकडाउन होता है तो भी मार्केट में काफ़ी स्केरी मोमेंट मोमेंटम यहाँ पर डाउन साइड की तरफ आ सकता है, which is something like this. अगर इसे हम uh, थोड़ा सा देखते हैं तो मार्केट में फ़िलहाल यहाँ पे कुछ इस तरीके का एक ट्रेंड लाइन बनेगा। ये जो ट्रेंड लाइन है मार्केट में, अगर ये भी ब्रीच हो जाता है तो यहाँ पर एक अच्छा खासा फॉल भी आता हुआ हमें दिख सकता है। थोड़ा सा अभी माइक्रो टाइम फ्रेम के लिए चलते हैं। माइक्रो टाइम फ्रेम में 15 मिनट्स के चार्ट पे अगर हम देखते हैं तो Nifty में अभी भी ये जो हमारा सपोर्ट है, ये सपोर्ट अभी भी इंटैक्ट है, यहाँ पे ब्रीच नहीं हुआ था। But in case it is breached, in case it is breached, the next important support level is 19,300। और यहाँ पर अगर मार्केट अगर 19,300 को भी ब्रीच कर देता है आने वाले टाइम में, तो फिर हमें गैप्स को ही सपोर्ट कंसिडर करना होगा। जो इसके नीचे मार्केट गैप अप ओपन हो हो के ऊपर की तरफ आया था, तो एवरी सिंगल टाइम यहाँ पर मार्केट कहीं ना कहीं एक गैप, जो ये गैप सॉरी जो गैप्स हैं, ये गैप्स को सपोर्ट की तरह यहाँ पर काम तो करेगा, बट यहाँ से मार्केट बाउंस बैक कितना देगा ये थोड़ा सा सरप्राइजिंग रहेगा, क्योंकि यहाँ पर डाउन साइड पे वापस एक दूसरा गैप है तो वो भी एक यहाँ पर मैग्नेट की तरह नीचे की तरफ मार्केट को खींचता जाएगा। सो अपसाइड के लिए मार्केट अगर मंडे के सेशन के लिए हम थोड़ा सा देखते हैं कि मंडे के सेशन हम किस तरीके का मोमेंटम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। फिलहाल अगर ग्लोबल क्यूज देखे जाए तो ग्लोबल क्यूज तो थोड़े से नेगेटिव साइड पे है, तो इनकेस अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है, थोड़ा सा गैप अप ओपन होता है, या फिर हल्का सा यहाँ पर 19,400 के पास ओपन होता है, तो यहाँ पर जो OI है वो OI यहाँ पर मार्केट से थोड़ा सा नीचे की तरफ खींचना पड़ेगा। अगर मार्केट 380 के नीचे यहाँ पर चला गया, राइट, ये 380 के नीचे अगर चला गया तो आने वाले टाइम में मार्केट सीधे 19,300 तक आ सकता है। ये जो 100 पॉइंट का रैली है, हो सकता है कि 100 पॉइंट का रैली काफ़ी आसानी से मार्केट नीचे की तरफ तय कर दे।
बट वही अपसाइड के लिए अगर मार्केट थोड़ा सा यहाँ पर गैप अप ओपनिंग देना पड़ेगा, कहीं ना कहीं 450 के आसपास यहाँ पर गैप गैप अप ओपनिंग देना पड़ेगा। एंड then after that कहीं ना कहीं 500 का लेवल को यहाँ पर एक मेजर तरीके से यहाँ पर ऊपर की तरफ डिसाइसिवली ब्रीच करना पड़ेगा, तभी जाके हम यहाँ पर एक अपसाइड एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बट यहाँ पर इमीडिएट रेजिस्टेंस अगेन 19,500 के पास ही रहेगा। यहाँ से हो सकता है कि मार्केट वापस से एक बार डाउन साइड के लिए थोड़ा सा टर्न ले लें। यहाँ पर फ़िलहाल तो हमें जो सपोर्ट और रेजिस्टेंस लाइन्स है यहाँ पे कुछ ये करने की ज़रूरत तो नहीं है, बस एक छोटा सा होगा, हमें ट्रेंड लाइन अभी ज़रूरत नहीं क्योंकि ये ट्रेंड लाइन ऑलरेडी हमारा यूज़ हो चुका है। यहाँ पर अच्छा खासा ब्रेकडाउन देखने मिला था। एक कुछ इस तरीके का यहाँ पर एक छोटा सा हमें मार्केट में एक रेजिस्टेंस की तरह एक काम करता हुआ दिखेगा। ये जो जोन है, हो सकता है अगर मार्केट यहाँ पर अगर फ्लैट ओपन होता है या फिर तो डाउन साइड के ओपन होता है, अगर इसको सपोर्ट को ऊपर की तरफ ब्रीच करता है तो भी इमीडिएट सपोर्ट के लिए हमें 19,460 70 के आसपास एक रेजिस्टेंस की तरह मार्केट में काम करेगा। एंड अगर ये भी यहाँ पर ऊपर की तरफ ब्रीच होता है तो हो सकता है 19,670 से लेकर 19,540 तक मार्केट थोड़ा सा ऊपर की तरफ एक dead bounce dead cat bounce की तरह थोड़ा सा ऊपर की तरफ मार्केट चला जाए। यहाँ पे अगर Bank Nifty में देखना होगा तो Bank Nifty में again the downfall is continuing. Market में काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ पर एक फॉल आता हुआ दिख रहा है। इसको नीचे की तरफ यहाँ पर अभी जो हमारा एक मेजर सपोर्ट जो था वो था 44,500 के पास का जो ये सपोर्ट था, मार्केट ने इसे तो अच्छी तरीके से नीचे की तरफ ब्रीच भी किया और यहाँ पर अभी मार्केट रेजिस्टेंस भी ले रहा है। सो ये जो हमारा डिमांड जोन है, ये डिमांड जोन अभी यहाँ पर मार्केट में थोड़ा सा रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेगा और एक मेजर रेजिस्टेंस की तरह एक्ट हो सकता है आने वाले टाइम में। सो इसे हम रेजिस्टेंस के लिए देख लेते हैं। और जो यहाँ पर अभी डाउनफॉल है इसमें मार्केट में जो भी हमारे ये लेवल्स हैं, स्पेशली 44,000 का जो ये लेवल है, ये यहाँ पर एक सपोर्ट की तरह 44,080 के आसपास का जो लेवल है ये यहाँ पर एक सपोर्ट की तरह काम करना चाहिए। अगर ये सपोर्ट की तरह काम किया तो हो सकता है कि मार्केट का अभी भी एक थोड़ा सा हम थोड़े टाइम में ही सही बट मार्केट में एक रिवाइवल एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं, एक थोड़ा सा अपसाइड वापस से एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं। बट अगर वो ब्रीच होता है तो नेक्स्ट यहाँ पर जो सपोर्ट है जो माइनर की तरह यहाँ पर काउंट हो रहा है वो सीधे आता है 43,800 के पास। सो 43,800 के पास यहाँ पर मार्केट में जो ये लेवल्स है, ये लेवल्स के आसपास यहाँ पर मार्केट में सपोर्ट आता हुआ दिखेगा। बट इन केस अगर ये डिसिसिवली ब्रीच होता है तो दिस इज़ द लेवल जहाँ पर हमें ब्रेकडाउन कंसिडर करना चाहिए और मार्केट में जो उसके बाद एक मेजर सपोर्ट आता है वो सीधे 43,440 के आसपास या फिर 43,460 के आसपास यहाँ पर हमें आता हुआ दिखेगा।
सो मार्केट में थोड़ा सा स्केरी सिनारियो तो है, बट इन केस अगर मार्केट थोड़ा सा यहाँ पर यू टर्न लेता है तो मार्केट को एक थोड़ा सा यहाँ पर एक गैप अप ओपनिंग देना पड़ेगा। कहीं ना कहीं मार्केट 44,330 के आसपास अगर ओपन हो जाता है तो हो सकता है कि आने वाले टाइम में 44,500 को अगर ब्रीच करता है तो एक छोटा मोटा यहाँ पर एक अपसाइड हमें आता हुआ दिख सकता है। आ, इसी के साथ हमारा जो एनालिसिस है मंडे का यहीं पर ख़त्म करता हूँ। See you all guys on Monday for the with the Tuesday's analysis. I hope that you are liking these videos and they are helping you with your trading. So give a thumbs up for that and uh, make sure to subscribe, make sure to join our Telegram channel जहाँ पे आपको रेगुलरली जो भी अपडेट्स है वो यहाँ पर होते रहेंगे। Thank you again for watching the whole video.